नमस्कार साथियों, आपने एक कहावत तो सुनी ही होगी, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। आज ये हाल भारतीय जनता पार्टी का हिमाचल प्रदेश के अंदर हो चुका है। जिस तरीके से उनका आईटी सेल हमारे बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश करने की कोशिश कर रहा है, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। हमको कर्मचारी हितैषी होने का सर्टिफिकेट भाजपा से तो कम से कम लेने की आवश्यकता नहीं है। पूरा प्रदेश इस बात को जानता है कि अगर कॉन्ट्रेक्चुअल पीरियड प्रदेश के अंदर कम किया गया, एसएमसी के लिए, पैरा टीचर्स के लिए, पैट टीचर्स के लिए कोई पॉलिसी बनाई गई, तो वो कांग्रेस पार्टी की सरकार वीरभद्र सिंह सरकार ने बनाई है। हमारे किसी बयान को आईटी सेल द्वारा, भाजपा के आईटी सेल द्वारा तोड़ मरोड़ कर पेश करना ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है और उनकी ओछी मानसिकता को जो है वो दर्शाता है। मगर हम इनके इस तरीके के प्रचार से डरने वाले नहीं हैं। We stand with the people of Himachal Pradesh, we stand with the employees of Himachal Pradesh and we stand with the professors and teachers of Himachal Pradesh. Congress party हमेशा कर्मचारियों के, अध्यापकों के, प्रोफेसर्स के हितैषी रही है और आप इतिहास उठाकर देख लें, जो जो पॉलिसीज कर्मचारियों के लिए, अध्यापकों के लिए बनाई गई है, वो हमेशा कांग्रेस पार्टी की सरकार द्वारा बनाई गई है। इसलिए हमको इनके झूठे प्रोपोगंडा से डरने की आवश्यकता नहीं है। आपने जितना कट कॉपी पेस्ट करना है भाजपा के साथियों, आईटी सेल वालों, आप कर लीजिए, मगर प्रदेश की जनता अब जाग चुकी है और जो असली मुद्दे प्रदेश के अंदर महंगाई के, बेरोजगारी के हैं, आप उनसे प्रदेश की जनता का ध्यान जो है वो हटा नहीं सकते हैं और इस तरीके से लोगों को भ्रमित करने की कोशिश ना करें, ये प्रदेश हित में नहीं है। We stand with the people of Himachal Pradesh, we stand with the youth of Himachal Pradesh and we stand with the employees and the teachers of Himachal Pradesh. ये मैं आप लोगों को कहना चाहता हूं। हमारे बयान को तोड़ मरोड़ के जो पेश भारतीय जनता पार्टी ने किया है, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है और हमने केवल मात्र ये कहा था कि जो लोग, जो कुछ सिलेक्टेड कर्मचारी जो भाजपा की पिट्ठू बने हुए हैं, उनके साथ जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव कार्रवाई करवाई जाएगी और निश्चित तौर से ये होनी चाहिए। सरकार किसी की भी हो, मगर कर्मचारी जो है वो प्रदेश के लोगों की सेवा करनी चाहिए, ना कि किसी राजनीतिक पार्टी की, और उस पर डिसिप्लिनरी एक्शन होगा। ये निश्चित तौर से जो है वो हम संदेश प्रदेश की जनता को और क्षेत्र की जनता को देना चाहते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।